नमस्कार दोस्तों, मैं हूं शिवम पांडे और आप सभी का स्वागत है आपके अपने चैनल Trickpoint में। दोस्तों, आज हम लोग इस वीडियो में games & sports सीरीज में खेलों के मैदान व उनके क्षेत्रफल को ट्रिक के माध्यम से याद करने वाले हैं। तो इससे पहले मैंने इस सीरीज के तीन वीडियो अपलोड कर दिए हैं, जिनकी लिंक आपको कमेंट बॉक्स में पिन की हुई मिल जाएगी, आप वहां से उन वीडियो को देख सकते हैं। तो देरी ना करते हुए चलिए इस वीडियो को शुरू करते हैं। तो सबसे पहले बात कर लेते हैं बास्केटबॉल की, जिसका मैदान 28 मीटर लंबा और 15 मीटर चौड़ा होता है। कैसे याद रखेंगे, बास्केटबॉल में आपको शब्द मिल जाएगा बिस्किट, बास्केट बिस्किट। तो बिस्किट से संबंधित सबके बचपन की एक कहानी जरूर होगी, जो कि आपको आज मैदान का क्षेत्रफल याद करवाएगी। थोड़ा फनी होगी, आपके भी बचपन से संबंधित होगी और मेरे भी बचपन से संबंधित है। तो बचपन में आपने जब बिस्किट खाई होगी तो आपने कभी ना कभी उस बिस्किट को पानी में डाल के ज़रूर खाया होगा कि पानी में उसको डालते थे और फिर पानी में भीग जाने के बाद उस बिस्किट को निकाल कर खाते थे। तो जब ऐसा करते थे हम लोग तो बहुत सारी बिस्किट्स ऐसी होती थी जो कि जल्दी पानी सोख लेती थी। तो जैसे ही हम लोग पानी से बिस्किट को बाहर निकालते थे तो बिस्किट टूट कर उसी पानी में गिर जाती थी, है ना। आपके साथ भी हुआ होगा, मेरे साथ भी हुआ करता था। तो पानी में बिस्किट गिर जाती थी, फिर हम लोग बिस्किट को खा जाते थे और लास्ट में जब भूख ना भी हो उसके बाद भी, क्योंकि पानी में बिस्किट गिरी है तो पूरा का पूरा पानी पी जाया करते थे उस बिस्किट के चक्कर में। तो कैसे याद हो जाएगा, देखिए बिस्किट क्या होती थी, टूट कर पानी में गिर जाती थी, है ना, बचपन में ये सबके साथ हुआ होगा। तो बिस्किट टूट कर पानी में गिरती थी, तो टूट में आपको शब्द मिल जाएगा टू और एट, टूट टू और एट और पानी से पानी दरा यानी पंद्रह। तो आपको ऐसे आसानी से याद हो जाएगा कि बास्केटबॉल के जो खेल के मैदान की कुल क्षेत्रफल होता है उसमें 28 मीटर उसकी लंबाई होती है और 15 मीटर चौड़ाई होती है। नेक्स्ट है वॉलीबॉल, और वॉलीबॉल का जो मैदान है वो 18 मीटर लंबा और 9 मीटर चौड़ा होता है। कैसे याद रखेंगे, वॉलीबॉल में आपको शब्द मिल जाएगा बॉली, याद करने के लिए कर लेते हैं बालिक। और बालिक कब होते हैं, 18 की उम्र में, है ना। जब तक हम लोग 18 साल के नहीं होते तो बालिक नहीं होते हैं। तो बालिक होने के लिए 18 साल की उम्र होना जरूरी है। तो आपको ऐसे लंबाई तो याद हो गई। अब देखिए 18 में आपको शब्द मिल जाएगा 1 और 8, दोनों को जोड़ेंगे तो कितना हो जाएगा, 8 1 9। तो ऐसे आपको चौड़ाई भी याद हो जाएगी। तो नाम से स्पष्ट हो रहा है कि वॉलीबॉल के खेल के मैदान का क्षेत्रफल कितना है, 18 मीटर लंबा और 9 मीटर चौड़ा। याद रहेगा ना। आगे बढ़ते हैं। नेक्स्ट है कबड्डी, और कबड्डी में पुरुषों के मैदान का जो क्षेत्रफल होता है वो होता है 13 मीटर लंबा और 10 मीटर चौड़ा।
कैसे याद रखेंगे, यहाँ पर देखिए तेरह और दस लिखा हुआ है। तो कबड्डी में आपको शब्द मिल जाएगा कबाड़ी। कबाड़ी मतलब रद्दी वाला, जो रद्दी का सामान ले जाता है उसको कबाड़ी भी बोलते हैं, जो कबाड़ ले जाते हैं। तो, तो आपको पता है कबाड़ क्या होता है, तोड़ा हुआ सामान होता है जो कि एकदम रद्दी है। मान लीजिए कोई भी चीज़ है जो कि टूट गई है तो तोड़ा हुआ सामान क्या हो जाता है, रद्दी हो जाता है, जिसको कबाड़ी ले जाता है। तो तोड़े हुए सामान में डस्ट भी जमा रहती है और उसको कबाड़ी ले जाता है। घर का कबाड़ है, रद्दी है, तो उसको ले जाते हैं। तो आपको कैसे याद हो जाएगा, देखिए कबड्डी में कबाड़ी मिल गया ना, तो तोड़ा हुआ सामान, तोड़ा मतलब तेरह और डस्ट, डस्ट मतलब दस, डस्ट दस, जाहिर सी बात है जो तोड़ी हुई चीज़ होती है तो अगर टूट गई है तो उसका उपयोग तो होगा नहीं, तो उसमें डस्ट जम जाता है, फिर जाके उसको कबाड़ी ले जाते हैं। तो तोड़ा हुआ सामान, तोड़ा से तेरह और डस्ट से दस। तो आपको ऐसे आसानी से याद हो जाएगा कि कबड्डी में जो पुरुषों की कबड्डी है उसका क्षेत्रफल कितना होता है मैदान का, तेरह मीटर लंबा और दस मीटर चौड़ा, ठीक है। और महिलाओं का आप खुद से याद रखिएगा, तेरह से एक कम बारह मीटर लंबा और दस से दो कम आठ मीटर चौड़ा। तो एक तरफ एक की कमी है, दूसरे तरफ दो की कमी है। तो महिलाओं का आप चाहें तो याद रख सकते हैं, नॉर्मली पुरुषों का पूछा जाता है। इसके बाद हम लोग बात कर लेते हैं डर्बी हॉर्स रेस की, जिसकी कुल दूरी होती है 2.4 किलोमीटर। अब हॉर्स रेस है तो जाहिर सी बात है इसकी दूरी मापेंगे तो किलोमीटर से नापेंगे। तो यहाँ पर देखिए क्या लिखा हुआ है, डर्बी हॉर्स। डर्बी हॉर्स में ही नाम स्पष्ट हो जाएगा। डर्बी को कर लेते हैं दोरबी, दो शब्द मिल जाएगा, डर्बी दोरबी। और हॉर्स को कर लेते हैं फोर्स, हॉर्स फोर्स, दो और फोर, दो और फोर मतलब टू पॉइंट चार किलोमीटर। तो आप ऐसे याद रखिएगा कि डर्बी हॉर्स रेस जो है इसकी दूरी कितनी होती है, दो पॉइंट चार किलोमीटर होती है। नेक्स्ट है बैडमिंटन। और बैडमिंटन जो है, अगर एकल बैडमिंटन की बात करें तो इसके मैदान की तेरह पॉइंट चार जीरो मीटर लंबाई होती है और पाँच पॉइंट एक आठ मीटर चौड़ाई होती है। तो यहाँ पर देखिए हम लोग तेरह और पाँच को याद रखेंगे और ऑप्शन में जब आएगा तो क्लियर हो जाएगा। तो यहाँ पर देखिए क्या लिखा हुआ है, बैडमिंटन। तो याद करने के लिए इसको कर लेते हैं ब्रेड मिटन। तो ब्रेड से क्या मिटती है, भूख मिटती है। ब्रेड से भूख मिटती है। तो ब्रेड को कैसे भूख मिटेगी, पहले ब्रेड को हम लोग तोड़ते हैं, है ना, ब्रेड को तोड़ते हैं और उसको खा लेते हैं। तो जैसे ही ब्रेड को तोड़े और मुंह में डाले तो भूख मिट गई। तो ब्रेड को तोड़ा और पचा लिया तो भूख मिट गई। तोड़ा और पचा लिया तो तोड़ा फॉर तेरह और पचाना यानी पाँच। तो आपको याद हो जाएगा कि बैडमिंटन जो कि एकल बैडमिंटन है, इसमें जो मैदान का क्षेत्रफल होता है वो कितना होता है, तेरह पॉइंट चार जीरो मीटर लंबा और पाँच पॉइंट एक आठ मीटर चौड़ा, जिसमें आपको तेरह और पाँच याद रखना है, बाकी ऑप्शन से क्लियर हो जाएगा। क्योंकि बेड को तोड़ा और उसको पचा लिया तो हमारी भूख मिट गई। तो तोड़ा फॉर तेरह और पचाना यानी पाँच। तो ये एकल का है। और डबल की अगर बात करें तो डबल का होता है तेरह पॉइंट चार जीरो गुणे छः पॉइंट एक मीटर। तो ज़्यादा अंतर नहीं है, बस ऐसा समझिए कि डबल लोग खड़े होंगे तो जाहिर सी बात है थोड़ी सी जगह ज़्यादा लगेगी, तो थोड़ी सी जगह ज़्यादा है यानी एक मीटर जगह ज़्यादा है एक इंसान अधिक होने के कारण। लंबाई ज़्यादा नहीं है, लंबाई उतने में ही काम हो जाएगा, लेकिन इंसान को खड़े होने के लिए जगह तो चाहिए, क्योंकि अब डबल हो गए हैं तो थोड़ा सा ज़्यादा है। तो ये आपको याद रहेगा। और एक चीज़ और याद रखिएगा कि नेट की ज़मीन से जो ऊंचाई होती है वो होती है one point five nine metre. ठीक है, कभी-कभी एग्जाम में ये भी पूछ लिया जाता है। नेक्स्ट है बॉक्सिंग, और बॉक्सिंग का जो मैदान होता है उसको रिंग बोलते हैं। तो रिंग का जो क्षेत्रफल होता है वो होता है तीन पॉइंट छः छः मीटर से छः पॉइंट एक जीरो मीटर, यानी इसके बीच में होता है, या तो तीन पॉइंट छः छः मीटर होता है या फिर मैक्सिमम छः पॉइंट एक जीरो मीटर होता है। तो दोनों को याद कर लेते हैं, तो बीच में आएगा तो आप क्लियर कर लोगे। तो यहाँ पर देखिए बॉक्सिंग रिंग की बात हो रही है, और यहाँ पर रिंग को याद करने के लिए आप अंगूठी वाले रिंग की बात करिए। ठीक है, बॉक्सिंग रिंग में अंगूठी वाले रिंग की बात करिए तो आपको पता है नॉर्मली जो अंगूठी है, जो रिंग है, वो तीन उंगली में पहनी जाती है। एक तो अंगूठे में नहीं पहना जाता है ना, अगर आपके पास अभी मैं रिंग दे दूं तो आप अंगूठे में नहीं पहनोगे और ना एक छोटी वाली फिंगर में देखोगे। अब हो सकता है कि वो जो अंगूठी है, रिंग है, सबसे छोटी निकल जाए तो आप मजबूरी में सबसे छोटी वाली फिंगर में पहनो, लेकिन अक्सर ऐसा होता नहीं है। रिंग जब पास में होती है तो नॉर्मली जो मिडिल तीन फिंगर होती हैं उसी में इंसान पहनने की कोशिश करते हैं। तो तीन फिंगर एक में होती है और दूसरे में तीन होती है, तो तीन और तीन छः, तो तीन से छः तक। तो आपको ऐसे आसानी से याद हो जाएगा कि बॉक्सिंग रिंग का क्षेत्रफल कितना होता है, तीन पॉइंट छः छः मीटर से छः पॉइंट एक जीरो मीटर। तो ऑप्शन जब भी आएगा तो क्लियर हो जाएगा, क्योंकि जो रिंग है नॉर्मली तीन उंगलियों में पहनी जाती है और दोनों हाथ की अगर उंगली मिला ले तो छः हो जाएंगी। ठीक है, तो तीन से छः मीटर के बीच में। नेक्स्ट है मैराथन रेस, और मैराथन रेस की जो कुल दूरी होती है वो होती है बयालीस पॉइंट एक नौ पाँच किलोमीटर, और अगर मील की बात करें तो छब्बीस मील तीन सौ पचासी गज। तो आप कमेंट करके बताइएगा कि एक किलोमीटर बराबर कितने मील होते हैं, और ये भी कमेंट करके बताइएगा कि एक मीटर बराबर कितने फुट होते हैं, क्योंकि ज़्यादातर चीज़ें मैंने आपको मीटर और किलोमीटर में याद करवाई हैं। जो दूरी वाली है वो किलोमीटर में, और जो ज़्यादा दूरी वाली नहीं है तो उसको मीटर में याद करवाया है। तो मीटर में कभी-कभी ना पूछ के फुट में पूछ लिया जाता है, तो आपको पता होना चाहिए कि एक मीटर बराबर कितने फुट होता है, तो आप वहाँ पर कैलकुलेट करके क्लियर कर लोगे। तो आप कमेंट करके बताइएगा कि एक मीटर बराबर कितने फीट होता है और एक किलोमीटर बराबर कितने मील होता है। ठीक है, तो यहाँ पर कैसे याद रखेंगे, मैराथन में आपको शब्द मिल जाएगा मैरा यानी मरा, मरने की बात हो रही है, और बयालीस को याद करने के लिए बलिस कर लेते हैं, बयालीस बलि, तो बलि की बात हो रही है, और आपको पता है अगर किसी की बलि दे दी जाए तो वो मर जाएगा।
बलि देने पर मर जाएगा, तो बलि फॉर बयालीस और मरना फॉर मैराथन। तो याद रखिएगा मैराथन रेस की कुल दूरी कितनी होती है, बयालीस पॉइंट एक नौ पाँच किलोमीटर। मुख्य रूप से बयालीस याद कर लिया हम लोगों ने, बाकी ऑप्शन से क्लियर हो जाएगा। ठीक है, नेक्स्ट है लॉन टेनिस, जिसमें एकल को याद करेंगे तो एकल के मैदान का जो क्षेत्रफल होता है वो होता है तेईस पॉइंट सात सात मीटर लंबा और आठ पॉइंट दो तीन मीटर चौड़ा। इसको भी फनी तरीके से याद करेंगे। यहाँ पर देखिए लॉन टेनिस में आपको शब्द मिल जाएगा लॉयन टेनिस। ऐसा मानिए कि लॉयन जो है टेनिस खेल रहे हैं, तो आपको पता है टेनिस की जो बॉल है बहुत तेज भागती है, जब उसको मारते हैं तो बहुत तेज भागती है। तो लॉयन अगर टेनिस खेलेगा, मान लीजिए किसी के साथ खेल रहा है, आपके साथ ही लॉयन टेनिस खेल रहा है, तो जब भी आप टेनिस की बॉल को मार रहे हो तो लॉयन उसके पीछे भागते हैं। जाहिर सी बात है उसके हाथ तो है नहीं कि पकड़ के खेलेगा, तो जब भी आप मारोगे तो वो बॉल के पीछे भागेगा, तो उसी को वो खेल हो गया। तो बॉल के पीछे लॉयन दौड़ती है और हाथ तो है नहीं तो पकड़ तो पाएगा नहीं, है ना, तो केवल लॉयन जो है टेनिस के पीछे दौड़ेगा ही बार बार, तो वही उसका खेल हो जाएगा। तो लॉयन जो है टेनिस के पीछे दौड़ता है, हाथ है नहीं तो पकड़ पाएगा नहीं, तो दौड़ती में आपको शब्द मिल जाएगा दो और तीन, दौड़ती दो और तीन, और हाथ है नहीं तो पकड़ तो सकता नहीं है, तो हाथ से आठ हो जाएगा। तो याद रखिएगा कि तेईस पॉइंट सात सात मीटर लंबाई और आठ पॉइंट दो तीन मीटर चौड़ाई होती है एकल की, और डबल है मतलब दो लोग खड़े होंगे तो थोड़ा सा ज़्यादा हो जाएगा चौड़ाई, लंबाई में अंतर नहीं होगा, तो चौड़ाई थोड़ी सी ज़्यादा हो गई तो आठ से ज़्यादा हो गई कितनी, दस। तो याद रखिएगा कि चौड़ाई जो होती है डबल में वो होती है दस पॉइंट नौ सात मीटर। ठीक है, लंबाई में कोई भी डिफरेंस पता नहीं होगा तो आप ऑप्शन देखोगे तो क्लियर हो जाएगा। एक चीज़ मैं आपको बता दूं कि ये टॉपिक जो है याद करने के हिसाब से बहुत ज़्यादा डिफ़िकल्ट है। अगर आसान होता तो आपको थोड़ा बहुत याद होता, लेकिन आपको भी पता है कि बहुत ज़्यादा डिफ़िकल्ट है, भूल जाता है कितना भी याद करो। तो अगर आप ट्रिक देख रहे हो तो जाहिर सी बात है कि आपको पूरा याद नहीं होने वाला है। एक बार में आपको ज़्यादा से ज़्यादा साठ से सत्तर परसेंट याद होगा। तो उसके लिए आपको क्या करना है कि टेलीग्राम में सर्च करना है Trickpoint क्विज और क्विज के ग्रुप को ज्वाइन कर लेना है। जब इसका आप बार बार क्विज सॉल्व करोगे तो आपके दिमाग में बार बार वही रिपीट होगा तो याद हो जाएगा। तो आप ये काम ज़रूर कर लीजिएगा, ठीक है। नेक्स्ट है टेबल टेनिस, और टेबल टेनिस में जो टेबल की लंबाई होती है वो होती है नौ फीट और चौड़ाई होती है पाँच फीट। अगर टोटल देखें तो नौ इंटू पाँच यानी पैंतालीस स्क्वायर फीट की टेबल होती है। आपको पता है टेबल है तो फीट में ही नपेगी, ना कि मीटर में। कोई पागल ही होगा जो कि टेबल को मीटर में नापेगा। तो टेबल जो है फीट में ही मापी जाती है। तो टोटल यहाँ पर 45 स्क्वायर फीट हम लोग याद कर लेते हैं, छोटा सा नंबर है। तो यहाँ पर देखिए टेबल और टेनिस, मान लीजिए आपके घर में जो टेबल है आप उसमें टेनिस खेलते हो तो जाहिर सी बात है टेबल अगर टूटी तो आप पिटाए जाओगे, है ना। अगर टेबल टूटी तो आपकी पिटाई हो जाएगी, मतलब आप पिटाए जाओगे। तो पिटाए फॉर पितालीस, पिटाई पितालीस। तो आप ऐसे याद रखिएगा कि टेबल टेनिस में टेबल का जो कुल क्षेत्रफल होता है कितना होता है, 45 स्क्वायर फीट। और एक चीज़ और एग्जाम में पूछी जाती है ऊंचाई, तो ऊंचाई आप खुद से याद रखिएगा कि टेबल की ऊंचाई होती है 2.5 फीट। ठीक है, नेक्स्ट हम लोग बात कर लेते हैं पोलो की। और पोलो की अगर बात करें तो पोलो के मैदान की जो लंबाई होती है वो होती है 270 मीटर और चौड़ाई होती है 180 मीटर। तो देखिए यहाँ पर पोलो को अगर इंग्लिश में लिखे तो हो जाएगा पी ओ एल ओ। तो सीधा सा पहले एल ओ देखते हैं, एल ओ लिखा हुआ है, एल फॉर लंबाई होती है ना, तो इसको हम लोग लंबाई याद करेंगे। एल जो है अल्फ़ाबेट में कितने नंबर में आता है, तो एल आता है 12 नंबर में, और ओ अल्फ़ाबेट में कितने नंबर में आता है, तो 15 नंबर में आते हैं। अगर आपको अल्फ़ाबेट का नंबर याद नहीं होगा ना और रीजनिंग में काम आता है तो आप बताइएगा, मैं आसानी से आपको याद करवा दूंगा। ठीक है, आप नंबर जैसे ही अल्फ़ाबेट देखोगे तो आपको नंबर क्लियर हो जाएगा। तो यहाँ पर देखिए 12 प्लस 15 कितना होता है, 27 होता है। तो 27 तो क्लियर हो गया। अब पोलो में पी ओ एल ओ लिखा हुआ है तो दो ओ लिखे हुए हैं, तो एक जीरो इसमें जोड़ देते हैं और एक जीरो बाद वाले में जोड़ देंगे, चौड़ाई वाले में। तो 27 और जीरो यानी 270 मीटर लंबाई हो गई। एल से लंबाई होती है तो एल ओ से लंबाई वाला याद कर लिया हम लोगों ने। अब यहाँ पर देखिए पी ओ बचा, इससे चौड़ाई याद कर लेते हैं। तो अगर मैं पी को ऐसे लिखूं और ओ लिख दूं तो अब कैसा लग रहा है, जैसे यहाँ पर एक लिखा हो और ये आठ लिखा हो, एक आठ यानी अठारह, और जैसे हम लोगों ने जीरो जोड़ा था लंबाई वाले में, वैसे इसमें भी जीरो जोड़ देते हैं तो कितना हो गया एक सौ अस्सी। तो यहाँ नाम से ही क्लियर हो गया कि जो पोलो का मैदान है वो 270 मीटर लंबा होता है और 180 मीटर चौड़ा होता है। ठीक है, आगे बढ़ते हैं। नेक्स्ट है वाटर पोलो। और वाटर पोलो का जो मैदान होता है वो होता है 30 मीटर लंबा और 20 मीटर चौड़ा। अब देखिए क्या लिखा हुआ, वाटर पोलो। याद करने के लिए कर लेते हैं वाटर पालो। मान लीजिए आप ज़मीन पर हैं और आपको वाटर पाना है। आपको पता है पानी पीने के लिए भूमिगत जल चाहिए, है ना। भूमिगत जल जो होता है मीठा होता है पानी पीने के लिए। तो भूमिगत जल के लिए आप क्या करोगे, धरती के बीच से पानी निकालोगे। जैसे बोरिंग करवाते हैं तो जाहिर सी बात है धरती के बीच से पानी निकाल लेते हैं। नॉर्मली लोग ये बोलते हैं कि धरती के नीचे से निकाला है, तो धरती का निचला हिस्सा नहीं है, है ना, एकदम धरती के नीचे नहीं जाते कि धरती के एकदम नीचे चले जाएं बोरिंग करके वहाँ से पानी निकालें, धरती के बीच से निकालते हैं। तो धरती के बीच से पानी पा लेते हैं, वाटर पा लेते हैं। तो धरती फॉर थर्टी और बीच फॉर बीस, थर्टी और बीस। तो आपको याद हो जाएगा कि वाटर पोलो के मैदान की जो लंबाई है वो थर्टी यानी तीस है और जो चौड़ाई है वो बीस है। यहाँ अगर आपको यह कन्फ्यूजन होती है कि लंबाई वाला कौन सा और चौड़ाई वाला कौन सा है, तो उसके लिए मैं आपको ऐसे बता सकता हूँ कि रोड लंबी ज़्यादा होती है कि चौड़ी ज़्यादा होती है, या फिर आप लंबे ज़्यादा हो या चौड़े ज़्यादा हो, तो इसी से क्लियर हो जाएगा कि लंबा ज़्यादा होता है चौड़ा ज़्यादा होता है। ठीक है, तो ये कन्फ्यूजन अब आपके दिमाग में नहीं आएगी। अब हम लोग बात कर लेते हैं खो खो की। तो खो खो का जो मैदान है वो 27 मीटर लंबा और 16 मीटर चौड़ा होता है। अब देखिए खो खो यानी ऐसा नहीं लग रहा है जैसे कोई खांस रहा हो, खांसी आती है तो इंसान खो खो करता है। तो मान लीजिए कोई इंसान है जिसको बहुत ज़्यादा खांसी आ रही है, या फिर आप ही हो, अगर आपको बहुत ज़्यादा खांसी आती है तो आपने देखा होगा कि आप खांसते खांसते थक जाते होगे, है ना। बहुत ज़्यादा खांसी अगर आती है तो इंसान खांसते खांसते थक जाता है, तो उसका मन करता है कि वो सुस्ता ले, और जैसे इंसान सुस्ताने लगता है तो फिर नींद आ जाती है, मतलब वो सो जाता है, और खांसी के कारण नींद तो आती नहीं है, तो खांसी बंद होती है तो इंसान सुस्ताता है और सो जाता है। तो सुस्ताना फॉर सुस्ताइस यानी सत्ताईस और सोना यानी सोलह, तो सत्ताईस और सोलह हो गया, यानी सत्ताईस मीटर लंबा हो गया और सोलह मीटर चौड़ा हो गया, तो नाम से स्पष्ट हो गया खो खो। तो याद रखिएगा कि खो खो का जो मैदान है वो सत्ताईस मीटर लंबा है और सोलह मीटर चौड़ा होता है। और इसके बारे में एक चीज़ और याद रखिएगा कि अगर इसका क्रॉस लेंस पूछा जाता है तो याद रखिएगा खो खो में आठ क्रॉस लेंस होते हैं। नेक्स्ट है ओलंपिक खेलों में तैराकी स्विमिंग पूल की लेन की संख्या जो कि होती है आठ। आपको पता है तैरने में मुख्य भूमिका किसकी होती है, हाथ की और फिर पैर की, तो हाथ से आठ हो जाएगा। तो याद रखिएगा कि तैराकी स्विमिंग पूल में लेन की संख्या कितनी होती है ओलंपिक में, आठ होती है। फिर अगला है शतरंज बोर्ड, और शतरंज बोर्ड में वर्ग पूछा जाता है कि कितने होते हैं, तो ये सबको पता है, आपको भी पता है कि शतरंज बोर्ड में चौंसठ वर्ग होते हैं, आठ के खाने होते हैं और आठ बार होते हैं, तो आठ अठाई चौंसठ। तो ये क्लियर है, अलग से बताने की जरूरत नहीं है, सबको याद है। नेक्स्ट है हॉकी, और हॉकी का जो मैदान है वो इक्यानवे पॉइंट चार जीरो मीटर लंबा और पचपन मीटर चौड़ा होता है। हॉकी में आपको शब्द मिल जाएगा हाँ की। याद करने के थोड़ा सा अलग तरीका मैं आपको बताता हूँ। यहाँ पर देखिए शब्द मिल जाएगा हाँ और की। मान लीजिए कोई किसी को प्रपोज करने जा रहे हैं तो सामने वाले ने प्रपोज किया, तो सामने वाले के पास दो ऑप्शन है जिसको उसने प्रपोज किया, या तो वो हाँ कर दे या फिर इनकार कर दे। तो मान लीजिए वो वापस आया और दोस्तों के बीच में बैठा है, तो किसी दोस्त ने पूछ लिया कि हाँ की या नहीं, है ना, बोल देते ना कि उसने हाँ की या नहीं, तो सामने वाला ये तो बोलेगा कि या तो हाँ कर दी या फिर बोलेगा इनकार कर दिया। तो अगर हाँ कर दी तो उसका बचपना रहा होगा, क्योंकि समझदार लोग कभी भी ऐसी गलती नहीं करते अपनी ज़िंदगी में। तो हाँ की है तो उसका बचपन रहा होगा, बचपन से पचपन याद हो जाएगा, या फिर इनकार कर दिया होगा, इनकार फॉर इक्यानवे, इक्यानवे इक्यानवे। तो आपको ऐसे याद हो जाएगा कि हॉकी का जो मैदान है वो इक्यानवे पॉइंट चार जीरो मीटर लंबा होता है और बचपना होगा तभी उसने हाँ की है, तो बचपन यानी पचपन मीटर चौड़ा होता है। तो ये चीज़ आपको याद रखना है। दो चीज़ें आप इसकी खुद से याद रखिएगा कि इसमें जो पेनल्टी स्ट्रोक की दूरी होती है वो होती है आठ गज और जो गोल पोस्ट होता है वो होता है तीन पॉइंट छः छः मीटर का। ठीक है, नेक्स्ट है फुटबॉल, जिसका मैदान नब्बे से एक सौ बीस मीटर लंबा और पैंतालीस से नब्बे मीटर चौड़ा होता है। यानी मिनिमम नब्बे मीटर लंबा होगा और पैंतालीस मीटर चौड़ा होगा और मैक्सिमम एक सौ बीस मीटर लंबा होगा और नब्बे मीटर चौड़ा होगा। तो कैसे याद रखेंगे, यहाँ पर मिनिमम को याद करते हैं। फुटबॉल में आपको शब्द मिल जाएगा फुटबॉल, यानी ऐसा मानिए कि जो बॉल थी वो फूट गई, यानी फुटबॉल जो थी वो फूट गई। तो बहुत सारे मान लीजिए बच्चे खेल रहे हैं और जिसकी बॉल नहीं थी उसने फुटबॉल को फोड़ दिया, तो जाहिर सी बात है अब उसको नवी बॉल लानी पड़ेगी सबके खेलने के लिए, और नहीं लाएगा नई बॉल तो पिटाया जाएगा। तो नवी फॉर नब्बे, नवी बॉल नब्बे और पिटाए फॉर पैंतालीस। तो आपको याद हो जाएगा कि फुटबॉल का जो खेल का मैदान है वो कितना होता है, नब्बे से पैंतालीस मीटर, यानी नब्बे मीटर लंबा और पैंतालीस मीटर चौड़ा। मिनिमम की बात हो रही है, मैक्सिमम मैंने आपको बता ही दिया। और एक चीज़ और याद रखिएगा कि जो गोल पोस्ट की चौड़ाई होती है वो होती है सात पॉइंट तीन दो मीटर। ठीक है, नेक्स्ट है क्रिकेट। और क्रिकेट के मैदान के क्षेत्रफल की बात करें तो आप अगर क्रिकेट देखते हो तो आपको पता होगा कि कभी-कभी पचपन मीटर में भी सिक्स मिल जाता है और कभी-कभी अट्ठासी नब्बे मीटर मारकर भी सिक्स नहीं मिलता है। तो कोई फिक्स एरिया नहीं है क्षेत्रफल का। क्रिकेट में पूछा जाता है तो उसकी पिच पूछी जाती है, जो बीच में पट्टी होती है जहां पर बॉलर बॉलिंग करता है उसकी लंबाई पूछी जाती है। तो वो सबको पता है कि बीस पॉइंट एक नौ मीटर होती है, तो याद करवाने की जरूरत नहीं है। और कभी-कभी बॉल का वजन पूछ लिया जाता है, तो याद रखिएगा एक सौ पचपन पॉइंट नौ ग्राम से एक सौ तिरसठ ग्राम होती है। ठीक है, बॉल का वजन कितना होता है, एक सौ पचपन पॉइंट नौ ग्राम से एक सौ तिरसठ ग्राम। अब लास्ट बचता है हैंडबॉल। तो हैंडबॉल को आपको खुद से याद रखना है, क्योंकि मैं इसकी ट्रिक नहीं बना पाया हूँ कि हैंडबॉल का जो मैदान है वो चालीस मीटर लंबा और बीस मीटर चौड़ा होता है। ठीक है, तो इस तरीके से अपनी वीडियो कंप्लीट हुई। आपको वीडियो कैसी लगी कमेंट करके बताना है, और वीडियो अच्छा लगा तो वीडियो को लाइक कर दीजिएगा और दोस्तों के साथ भी शेयर कर दीजिएगा। तो चलिए मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद।